बच्चों ये है हमारी हिंदी की पुस्तक हिंदी शब्द लेखन हिंदी शब्द लेखन आज जो हम क्रिया कलाब करेंगे वो हम इसी अपनी पाठ्य पुस्तक में करेंगे तो आईए शुरू करते हैं ये है हमारी पाठ्य पुस्तक का पृश्ट नंबर चार यहाँ पर मैंने पहले से ही दिनांक लिखा हुआ है ठीक है और इसके बाईं तरफ मैंने कक्षा कार्य लिखा है तो सभी बच्चे ऐसे ही लिखेंगे ठीक है तो हमारे क्रिया कलाब का शीर्षक है चित्र देखकर पहला अक्षर लिखो चित्र देखकर पहला अक्षर लिखो तो बच्चो सबसे पहला चित्र ये किसका है शाबाश बच्चो पहचानो इसको ये है कमल का चित्र किसका चित्र है ये कमल का अग कमल का पहला अक्षर क्या होता है बच्चों? क, सही पहचाना आपने, पहला अक्षर है इसका क, तो आईए देखते हैं क कैसे लिखेंगे? चित्र के सामने हम क लिखेंगे, छीक है बच्चों? देखिए, क कमल, क कमल, दूसरा चित्र है बच्चों, जंडा, हमारा राष्ट्रे ध्वज है ये राष्ट्रे जंडा है जंडा किसे होता है बच्चो जह से कौन सा वेंजन है ये जह तो आईए जह लिखते हैं जह क्या है ये जह जंडा जह जंडा तीसरा चितर पहचानो बच्चो किसका है ये किसका चितर है शाबाश पहचानो शाबाश ये है तितली का चितर किसका चितर है ये तितली का पहला वेंजन पहला आक्षर कौन सा है बच्चो त कौन सा है त त तो अम यहां पर क्या लिखें त, क्या लिखेंगे, त, शाबाश, अगला चित्र किसका है बच्चों, गाएं का, किसका चित्र है ये, गाएं का, तो गाएं का पहला अक्षर क्या है, ग, ग, क्या है ग, गाएं, ग, गाएं, चीक है बच्कों, अगला चित्र देखो, कितने सुन्दर मच्चली है ये, मच्चली तो जल की रानी होती है, और कहा रहती है ये, जल में है न, तो मचली का पहला आक्षर किससे है बच्चो मा किससे है मचली माँ शाब बच्चो तो मा मचली मा मचली अब हम चलते हैं प्रेश्च नमबर पांच पर, प्रिश्च नमबर पांच पर, यहाँ पर भी मैंने पहले से दाइं तरफ दिनांख और बाइं तरफ कक्षाकारे लिखा है, सबी बच्चे ऐसे ही लिखेंगे, तो आइए शुरू करते हैं इस पर, पहला चितर है बच्चो, अनार का, बहुत सारे बच्चे अनार खाते होंगे, है ना, खाते हो ना अप अनार, हाँ, मुझे पता है, सबी बच्चो को बहुत पसंद है अनार, तो चलिए बताइए मुझे, कि अनार का पहला आक्षर क्या है, बताइए, सही पहचाना, क्या है, अ, कैसे लिखते है, अ, अ, अनार, अ, अनार, अ, ठीक है, छुवट्यका पहला श्र का यक्षर बताओ शाबाश बताए कर शैब्ष कैसे लिखते हैं को चलिए देखते चप चुव कि कर फ़ल मैं करें अगला छित्र पहलेchni हैं इसमें हम शमेई देखते हैं ठीक है पता है कंव बत्चो को ई जब हमें समय का पता लगाना होता है कितना समय है कितना टाइम हुआ है तो आप कहां देखते हैं घडी में है न तो घडी पहला अक्षर है इसका घडी अब ये चित्र किसका है क्या है ये अंगूर ये भी सभी को बहुत पसंद है तो अंगूर का पहला अक्षर क्या है अंग अंगूर क्या से लिखेंगे अंग अंगूर कैसे लिखते हैं अंग अंगूर अगला चित्र देखो बच्चो ये तो वैसी ही बस है बिल्कुल वैसी जिसमें आप अपने स्कूल में जाते थे बैटकर है ना वैसी ही बस है ना ये पता है मुझे कि सभी ने इसको पैचान लिया है है ना तो हम बस का पहला आक्षर लिखेंगे क्या है बच्चो बस का पहला आक्षर क्या से लिखेंगे बा बा बबस शाबाज बच्चो अब हम चलते हैं प्रेष्ट नंबर सिक्स पर प्रेष्ट नंबर चे पर यह हमारा प्रेष्ट नंबर चे इसके भी मैंने दाइं तरफ लिखा है दिनांग और बाइं तरफ कक्षा कार रहा है, ठीक है अब देखिए इसमर पहला चितर किसका है उंट का क्या है ये उंट उंट कैसे लिखेंगे उंट है ना अगला चितर बताओ बच्चो छ छ छ छ चाता जब बारिश आती है तो आप छ छाते का इस्तिमाल करते हैं बारिश से बचने के लिए है ना च छ छाता अगला देखो ये तो है दर्वाजा दर्वाजा का पहला अक्षर क्या है द दर्वाजा अब जब हम दर्वाजे पर ताला लगाते हैं तो ताला किस से खोलते हैं चाबी से क्या है ये चाबी च चाबी तो पहला अक्षर क्या है च, च, चाबी च, चाबी अगला चीतर पहचानों बच्चो कौन सा है? उल्लू किस से होता है उल्लू? उसे तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे? उल्लू उल्लू चीक है बच्चो? अब हम चलते हैं अपने अगले प्रिष्ट पर अगला प्रिष्ट है साथ प्रिष्ट नमर साथ यहाँ पर भी आपको दिनांख और अक्षातार ने लिखना है चीक है? तो चलिए देखते हैं पहला चीतर कौन सा है? यह तो है जोपडी क्या है यह जोपडी? तो जोपडी किस से शुरू होती बच्चो? पहच्छो किसका है यह? ओक्ली का ओकली किस से होती बेटा? ओ ओ ओ ओ ओ अगला चीतर देखो कितने संदर बतक है यह? बतक का पहला आक्षर बताओ क्या होता है? ब बतक बतक अगला चित्र पहचानो बच्चो क्या है ये जग शाबाश जग का पहला आक्षर क्या है जग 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 और हमारा आखरी चित्र कौन सा है बच्चो नल क्या है ये नल तो नल का पहला आक्षर कौन सा होता है न ल नल न ल नल ठीक है तो नोकिस से क्या शुरू होता है बिचो नल ठीक है तो ये हमारा क्रिया कलाब था अभी के लिए इतना ही धन्यवाद